मुंबई के कांदिवली इलाके में नगर सेविका माधुरी योगेश भोईर ने आदिवासियों के बीच जानूपाड़ा में दिवाली मनाई। वार्ड नंबर 25 की नगर सेविका माधुरी ने खुद अपने हाथों से इन आदिवासियों के घरों में कंदील लगाए, उन्हें मिठाई दी और कोरोना के दौर में इन गरीबों के चेहरे पर मुस्कान बिखेरने की कोशिश की। इस मौके पर पूर्व नगर सेवक योगेश भी मौजूद थे। आदिवासियों के बीच दिवाली मनाने के पीछे भोईर दंपति का कोई भी स्वार्थ नहीं था, क्योंकि आदिवासियों का यह इलाका उनके वार्ड का हिस्सा नहीं है। यहाँ से उन्हें बीएमसी चुनाव में कोई वोट भी नहीं मिलने वाले हैं, लेकिन भोईर दंपति ने इसे अपनी सामाजिक जिम्मेदारी समझा।
सबसे पहले मैं आप सभी लोगों का यहाँ पे धन्यवाद देना चाहता हूँ कि दिवाली के आज इस पहले दिन में आदिवासी हमारा जो समाज है, हमारे बांधव है, इनके साथ दिवाली मनाने का माधुरी योगेश भोईर, ये स्थानिक नगर सेविका, इन्होंने एक प्रयास किया था कि इस बार कोरोना के चलते कि हर जगह पे एक महामारी का संकट हर जगह पे है, मुंबई महाराष्ट्र देश में, और ऐसे वक्त कि बहुत सारे लोगों की नौकरियां चली गई है, काम धंधे बंद हो गए, किसी को घर पे बिठाया गया है। तो ऐसे वक्त दिवाली सब घर में होगी ऐसा नहीं है, लेकिन हमारे साथ हमारे जो बांधव है, हमारे गरीब जनता है, आदिवासी समाज है, इनके घर में भी मिठाई की एक मिठास होनी चाहिए। इस उपलक्ष्य में माधुरी योगेश भोईर इन्होंने एक मिठाई का वाटप, फिर बर्तन, कंदील उठना, ऐसे ये चीज़ लाई है कि जो उनको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। हमारा जो समाज है इनसे वोटिंग का रिश्ता नहीं है, ये दिलों का रिश्ता है। और मिठाई हमने सोची थी कि हम बांटेंगे तो ये वोटिंग के तहत नहीं बांटेंगे, हम लोग ये दिल के तहत बांटेंगे, क्योंकि ये सारे के सारे लोग मुझे कहीं ना कहीं मिलते हैं, हमारा एक रिश्ता है। तो वोटिंग एक अलग चीज़ है, वोटिंग जब इलेक्शन होगा तभी देखा जाएगा, लेकिन ये हमारा समाज है, इस समाज से मेरा ताल्लुकात कम से कम 25 सालों से है। तो वोट बैंक एक अलग होती है और समाज का रिश्ता एक अलग होता है, और ये समाज के प्रति मेरा एक आदर भाव है, और इस तरह हमने ये मिठाई का वितरण किया है।
कैमरामैन राम यादव के साथ गीता यादव की खास रिपोर्ट, MetroMumbai.